और उत्राखंग के उत्तरकाशी में जो टनल में रेस्क्यू अपरेशन चल रहा उसे से जुड़ी बड़ी खबर आपके बता दे पानल प्रेज़ में पहुँच चुक है त्रमिको का रेस्क्यू अपरेशन रेस्क्यू के लिए तैनल में तयार की गई है Escape Tunnel किसी भी वक्त Tunnel से बाहर आ सकते हैं श्रमेक राद भर रियुत इस्पर पर रस्की आपरेशन चलाए गया चनल में फसे श्रमेकों से कुछी मीटर का फासला बरह गया है बड़ी बात यह है कि मुख्यमंत्य पुश्टर सिंग धामी खुद उत्तरकाशी में ही मौजूद है चनल में Escape Tunnel तयार कर भी कई है और अब किसी भी वक्त प्रमिक बाहर आ सकते हैं 40 जंदगियां पिछले 12 दिनों से लगातार अंदर जूज रही थी इस तवाल यह था कि आखिर उन्हें कैसे निकाल लिया जाएगा इस हाथ से के बाद उनके निकालने के लिए कई कोशिशें शुरू की दें कई बार उमीद बहुत आगे पहुंची कई बार यह उमीदे टूटी भी यहां पर अब इंतजार किया जा रहा है कि वो जो डृलिंग का काम है वो पूरा हो और बाहर से श्रमिक बहार निकले हमारे साथ दो सहहों की जुड़ गए है बरखा शर्मा हमारे साथ जुड़ गई है राकेश पांडे ग्रांड जिरो से हमारे साथ वो बहुत जल्द बाहर होंगे, काम जो है देखिए वो अभी फिलाल तेजी से किया जा रहा है, तस्वीर बिलाल जो है वो आपको यहाँ पर पीछे दिखाएंगे, अभी शेक मेरे साथ लगातार बने हुए है, उनसे हम पल पल की अपडेट जो है वो यहाँ पर लेंगे, अ वो बहार आपको दिखेंगे, पूरे बाराद दिन की जद्दो जहत के बाद जो आज उन्हें मुक्ति मिलने वाली है, यह अपने आप में पूरा देश टक्टकी निगाहों से लगातार देख रहा है, उनके परीजार लगातार संपर्ग बनाएवे हैं, और देखिए रात म जो इस्तिती बनी वी थी, वो अपने आप में बेहत सारी कहानियां बताती है, जैसे गाडर की कहानी जो है, हम लोगों ने सबसे पहले बता दिया था, कि जिस फ्रेम के उपर पूरा बैलेंस कर गए, यह टरनल रुकावा था, उस फ्रेम के गिरने से यह एक्सिजेंट गु कितना वक्त यहां पर लग गया था, विशेक राद भर में जो काम चला है, और क्या अभी जो आगे के अंत के पाइप हैं, उनको डालने की पूरी प्रॉसेस, पूरी प्रक्रिया के शुरू हो चुकिया, विशेक, इसमें पूरी साड़े चार घंटे का वक्त लगाया, उसक सीजन की कमी थी, जिसकी वज़े से बहुत ज्यादा दिक्कत हुई थी. अगर आपसे अभी समझू, कितना वक्त और लग सकता है, इन स्रमिकों तक पहुचने के लिए, वो टनल उन तक पहुचाने के लिए. देखे, कितना वक्त लग सकता है, वावी शेक ने जानकारी दी, एक आखरी ऑप्सिकल्स था, और जो गाडर जिसका जिक्र लगतार हो रहा था, और एतियातन ये बार-बार जो रेस्क्यू टीम में लगे हुए हैं, लोग, एलेंटी के लोग, दूसरी एजनसियों के लोग और इसी लिए मैनवली लोगों को अंदर भेजा गया, वहाँ पर NDRF के लोग गए, गैस कटर के माध्यम से जो गाडर था, उसे काटा गया, और अब आखरी पाइप डाली जा रही है, और जैसे ही ये आखरी पाइप डालने का काम पूरा हो जाएगा, तो उसके बाद जो ह है, उन्हें एक एक बाहर निकाला जाएगा, एक से दो मिनट लग सकता है, एक शमिक भाई को बाहर निकालने में, यानि करीब आधे पौन घंटे जब पूरा ये रूट क्लियर हो जाएगा, तो आधे पौन घंटे लगेंगे इस पूरे रेस्क्यू आपरेशन में, यानि उन 41 तमिक भाईयों को बाहर निकालने में, मैं आपको तस्वीरे दिखाता हूँ, जरा जोमिन करिए, हरिंदर टरनल के अंदर ये सिलकेरा टरनल का प्रवेश्टवार है, सुबह हो चुकी है, थोड़ी देर बाद सुर्योदे होगा, और जैसे ही सुर्योदे होगा अनुर चल रहा है, जो जानकारी हमें मिली थी, क्योंकि पहले जो है, डेड़ से दो घंटे, यानि रात अगर मैं एक डेड़ बज़े तक कि अगर बातशीत करो, उस वक्त तक तो गार्डर काटा जा रहा था, उसके बाद से आखरी के दो पाईप डालने का काम था, एक पाईप ड चल रहा है, और अब ये पूरा काम अपने आखरी दोर में, एंडियरेफ के जवार किसी भी वक्त तयार है, यहां पर एक अस्थाई अस्पताल, एक तालिस एंबुलेंसेद, और साथी यहां से चिन्याली सोंट, जो करीब एक से डिर घंटा यहां से जाने में लगता है, व अलकुल राकिश बहुत इंपोर्टन इंफर्मिशन आपने दिये, आप और बरखा नजब बनाया रखिए, ग्राउंड जीरो पर सबसे बड़ी टीम टाइम्स नाव नव भारत की मौझूद है, और पल-पल का अपडेट हम अपने दर्शकों तक पहुचाते हैं, बहुत श शुक्रिया आप दुनों का मारसा जोटने के लिए और जानकारी देने के लिए इस बड़ी कफरेश पर टाइम्स नाव नव भारत लगातार बना हुआ हरेक जानकारी बना हुआ है